तो स्वागत है आपके माई चैनल दी हेल्थी बिंग में डॉक्टर विवेखा जी और आप लोग के साथ फिर एक नई हेल्थ वीडियों में आज इस वीडियो में जानेंगे कैमेमाइल टी के बारे में बहुत लोगों को कैमेमाइल टी के बारे में नहीं पता रहता है और जानेंगे इसमें इसके क्या साथ इफैक्स भी हो सकती है दोस्टों वीडियो ब्हुत श्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमाई चला सब्सक्राइब नहीं किया तो कोई बात नी आप हमें अभी बी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं बिन में आसानी से उपलब्द हो जाते हैं जिने साधरन ग्रीन टी के तरफ प्योड किया जाता है कैमेमेल चाई के गुण जैसे कि एंटीमेमेटरी, एंटी आक्सिडेंट और हीलिंग प्रॉपर्टी वो इसमें मौजूद कई अनिपकार के जो फ्लैवनेड होते हैं और जो पहुत सारी पोसक्त अत्तो होते हैं वो आपकी सिहत के लिए फैदे मंद होते हैं बहुत जगा इसे पारंप्रिक औसदी में, जंक मरने के लिए, आर्थ्रैटिस में, जलन और स्किन से जुड़ी आदि समश्चाओं के लिए उप्योग किया जाता है तो चलिए जानते हैं डिटेल्स में केममेल जो चाई होती है उसके फायदे के बारे में पहला जो फायदा है वो है आपको एंग्जाइटी आपके चिंदा से रहाद देता है और नीड लारे में आपकी मदद करता है कैममेल चाई में मौझद एपेजनी नमक फ्लाइव नोट में नीद कर रभाब बढ़ाने वाले सेडियर्टिव एजेंट्स मौझद होते हैं जो बहतर नीड लाने में मदद करते हैं साथ ही कैमेमेल चाय में दिमाग को सांते करने वाले anti-convergent गुल भी पह जाते हैं एक रिसर्च में लोगों पर क्याएगे सोध में पता चला है कि कैमेमेल चाय का सिवन करने के बाद लोग लगवट डियर घंटे की गहरी निल लेने में सफल रही कैमेमेल टी के फायदे चिंता यानि anxiety से आराम दिलाने में भी मदद करते हैं हाल में कि एक एक सोध में पता चला है कि इसमें anti-anxiety गुल पा जाते हैं जो चिंता से रहत पाने में मदद करते हैं यह हलके से लेकर मद्यम generalized anxiety disorder को control करने में मदद करते हैं इसके अलावा कैमेमेल चाई महलाँ में प्रसाव यानि delivery के बाद depression या भी नीद नाने के शमश्या को भी कम करने मदद करते हैं दूसरा जो उसका फायता है वो है diarrhea और पेट समंधी शमश्या में आराम देता है पेट समंधी समंश्या जैसे कि गैस, कॉलिक और अबच, आधी बच्चो और बड़े दोनों के लिए प्रसानी के करना बन जाते हैं इनसे रहात पाने के लिए कैमेमेल चाई के पैदे आपको मिल सकते हैं कैमेमेल चाई पेट के उस मांचवेश्यों को रिलेक्स करती है जो खाने की आध तक ले जाती है इस प्रकार यह गैस से रहात दिलाने के लिए और पेट को आराम पहुचाने में आपकी मदद करती है कैमेमेल चाई पेट में अलसर पैनाले हलिवेक्टर पैलाइड नापके बैक्टिरिया को भी पनपने से रोकती है जिसे अलसर का खतरा कम होता है तीसरे जोंसका फैदा होता है वह आपको मधुमे यानि सूगर जिसे हम डियापटीज भी कहते हैं उसमें आपको यह कंट्रोल करने में मदद करता है कैमेमेल टी के फैदे की बात करें तो शरीर में सुगर के स्तर को कंट्रोल कर मदुमे यानि सुगर से बचा रखने में मदद करती है यह सरीर में सुगर के स्तर को कंट्रोल करने के सांती लिवर में ग्लाइकोजन के प्रभाव को बढ़ाती है इसके अलावा कैमेमेल चाई सरीर में इंसुनीन का स्तरवनाई रखने में मदद करती है जिससे ब्लड सुगर को नियंदित करने में मदद मिलती है चौता जो उसका फायदा होता है कि यह आपकी तवचा के लिए बहुत जादा फायदे मंद होते है कैमोमेल चाई पोसक तप्तों से भरपूर होती है और इसमें एंटी बेक्टिरियल गुड़ होते हैं जो आपके सूजन को रोकते हैं यानि जो आपके स्वैलिंग होती है उसको रोकते हैं और आपके तवचा में इंफ्लेमेशन होता है उसको भी रोकते हैं ये घाव होगे और कहीं पर आपकी जो निसान होते हैं उसको ठीक करने में बेहत प्रभावी होते हैं यहां तक की एकजिमा जैसी त्वचा की स्थिति के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है पाच्चों जो उसको फायदा होता है वो कि आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है और स्थिति की समश्या बढ़ती उमरे के साथ होने वाली एक ऐसी विमारी होती है जिसमें आपकी हड्डियों के आसानी से तूट जाने का बहुत खत्रा रहता है बॉडि में जब एस्ट्रेूजन लेवल बढ़ता है तो आपकी जो हड्डियां होती वो बहुत कम्ज़र हो जाती है अभी अब बहुत प्रेजयल हो जाती है दोस्तों चाय पीने से कुछ लोगों को ऐलर्जी हो सकती है, इससे त्वचा पर रैसेज, खुजली और फेपड़ों में सुजन भी हो सकती है, अगर ऐसा हो तो आपको चाय पीना छोड़ देना चाहिए. दोस्तों जोसका दूसर साइज एफेक्ट है, वो है कि जो पेगनेन लेडिज होती है, उसको कैममेल टी को औवएट करना चाहिए. क्योंकि गर्वा होस्ता मैं chamomile tea का 7 करने से U10 muscles होती है वो tight हो जाती है इससे U10 contraction होता है और U10 जब contraction होता है तो उसके जो mansposition होती है वो शिकुरने रगती है इससे जो गर्वा से का ग्रीबा होती है जो cervix होती है वो पतली होने रगती है और जो भून होता है वो जो बच्चा होता हो पहले गर्व से निकल जाता है तो इसलिए pregnant ladies को chamomile tea को avoid करना चाहिए इसका जो तीसा side effect वो हिया है कि chamomile tea खुन को पतला करने के काम करती है इसलिए जो लोग खुन को पतला करने वाली दवाय का शिवन कर रहे है तो उनका खुन और जाबा पतला हो सकता है इसलिए उन्हें chamomile tea के नुकसान का सामना करना पड़ सकता है तो ऐसे लोगों को डॉक्टर के सलापर इसका सिवन करना चाहिए या भी इसे avoid करना चाहिए तो दोस्तो इस वीडियो में आपने जाना कि chamomile tea के benefits और satisfaction के बारे में उम्मेद करता हूँ कि या वीडियो आपको काभी अच्छे लगी होगी इस वीडियो को जो अपनी फैनल में शेयर करें ताकि सभी की knowledge बढ़ सके मिलते हैं दोस्तों अगली ऐसी नही healthy वीडियो में तब तक करें